ये देख सकते हैं गाइस कितनी यम्मी और कितनी टेस्टी खस्ता हमारी bedmi puri. इनको हम ना ही बेलेंगे, ना ही इनका डो लगाएँगे, लेकिन देखिए कितनी यम्मी और कितनी टेस्टी बनी है। कोई इनको देखकर ये नहीं कह सकता है कि ये बेली नहीं है, मगर हम इसमें बेलन नहीं लगाएँगे और बहुत टेस्टी, बहुत यम्मी बना करके तैयार करेंगे। तो चलिए देख लेते हैं ये कैसे बननी है। तो पहले हम बनाना शुरू करते हैं इसकी स्टफिंग। तो ये हमने दाल ले ली है, उड़द की दाल, ठीक है। उड़द की दाल हमने भिगो कर रख दिया था दो से तीन घंटे के लिए, तो अच्छे से फूल गई थी। तो इसको अब हम पीस लेंगे। देखिए bedmi puri खाली उड़द की दाल से बनती है, मगर हमने एक मुट्ठी दाल चने की भी डाल दी थी, क्योंकि थोड़ा सा टेस्ट इन्हेंस हो जाता है, अलग से टेस्ट लगने लगता है इस वजह से। तो आप देखिए इस तरह से मिक्सी के जार में डाल देंगे और इसे पीस लेंगे। ये देखिए, तो इसे हम कोर्सली पीसेंगे, मतलब दरदरा पीसेंगे, बहुत ज़्यादा बारीक नहीं पीसेंगे और पानी का इस्तेमाल तो बिल्कुल नहीं करेंगे। इसी तरह से पीस कर तैयार करेंगे। तो ये देखिए पीस कर तैयार हो चुकी है। अब इसमें कुछ मसाले डाल देंगे, जैसे कि लाल मिर्ची पाउडर, ये हमने डाल दिया गरम मसाला, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, चाट मसाला एक स्पून भर के, और ये डाल दिया हमने थोड़ी सी सौंफ, नमक टेस्ट के अनुसार। और इसे हम अब मिक्स कर लेंगे। एक बात और गाइस, ज़्यादा मसाले नहीं हम ऐड करेंगे, मिक्स मतलब जितने बेसिक मसाले कचौड़ी में पड़ते हैं बस वही मसाले ऐड कर रहे हैं। ये देख सकते हैं इस तरह से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब इसमें हम ऐड करेंगे कस्तूरी मेथी, जो कि हम डालना शुरू में भूल गए थे, तो इस तरह से कस करके डाल देंगे। तो ये मिक्स हो गई है। अब एक पैन ले लेंगे। देखिए पैन थोड़ा सा हमको हमारा ब्लैक दिख रहा होगा क्योंकि इसमें हमने दलिया भूनी थी, इसी वजह से ये थोड़ा सा ब्लैक है। तो उसमें हमने एक स्पून के करीब डाल दिया है ऑयल, जीरा डाल देंगे। और अब हम डाल देंगे इसमें हींग। देखिए जो कचौड़ी वगैरह बनाते हैं तो उसमें हींग एक तो हमारी डाइजेशन सिस्टम को भी सही रखती है, दूसरी बात टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अब इसमें अपनी दाल जो हमने पीस कर रखी थी उसको डाल देंगे और इसे फ्राई कर लेंगे। देखिए इसको ड्राई करना है, मतलब जो कि इसमें मॉइस्चर थोड़ा सा कम हो जाए, इस तरह से चलाते हुए फ्राई करेंगे। वैसे तो बहुत सारे लोग ऐसे कच्ची ही भर देते हैं, मगर कच्ची में वो फ्लेवर नहीं आता है जो कि भुनी हुई दाल में आता है। तो बस इस तरह से हम भून कर भरेंगे। ये देखिए, ये देखिए लास्ट तक गाइड देख गाइस देखिएगा और फिर ही समझ में आएगा आपको कि हमने बेला नहीं है मगर पूड़ियाँ कैसे अच्छी अमेजिंग बन गई हैं। तो ये देख सकते हैं इसे हमने निकाल लिया है, भून गई थी। अब एक स्पून डाल देंगे इसमें फिर से ऑयल, एक से दो स्पून। अब हम क्या करेंगे, ये ले लेंगे एक बाउल सूजी। ये बारीक सूजी है, पहली बार पहले आपने मिक्सी का जार देखा था, उसमें वाइट वाइट सा लगा था, तो हमने घर घर में ही मिक्सी के जार में ही सूजी डालकर पीस ली थी थोड़ी सी। और अब क्या करेंगे, एक बाउल यानी एक कप हमने लिया था सूजी, तो दो कप हम पानी ले लेंगे। देखिए इस तरह से चलाते हुए हम इसे पका लेंगे। ये देख सकते हैं इस तरह से। आ, इसमें लंग्स वगैरह नहीं पड़ेंगे, इसके लिए परेशान मत होइएगा कि आपके लंग्स पड़ जाएंगे, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। इस तरह से पकाते हुए हम इसे कर लेंगे। नमक डाल देंगे इसमें टेस्ट के अनुसार, क्योंकि नमक डालना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि ये डो में वैसे भी नमक डाला जाता है। तो ये देख सकते हैं अच्छे से इसको हम पानी में मिक्स करेंगे। और देखिए ये हम ऑयल में फ्राई करेंगे तो ये फूटेंगी भी नहीं, बहुत अच्छे से बनकर तैयार होंगी। तो ये देख सकते हैं इस तरह से हम मिक्स करते हुए इसको डो के फॉर्म में ले आएंगे। ये देखिए इस तरह से, इस तरह से हम पकाते रहेंगे। तो एक बाउल सूजी पर दो बाउल पानी बिल्कुल सही है, बिल्कुल परफेक्ट है। आप इस चीज़ का ध्यान रखिएगा मेजरमेंट का। तो इस तरह से देखिए हम फैलाते हुए ठंडा कर लेंगे। अब ये हमारा पक चुका है, देखिए डो के फॉर्म में आ चुका है, तो उसको हम अलग प्लेट में रख लेंगे। और ये देखिए हल्का हाथों में ग्रीस कर लेंगे और गर्म है हमारा डो, गर्म में ही इसको मसलना मसलना है हल्के हाथों से। ये देख सकते हैं इस तरह से। तो अगर आप इस तरह से छोड़ देंगे ना, मसलेंगे नहीं, तो इसमें एक पपड़ी जैसी परत बन जाएगी, वो अच्छी नहीं लगती है। इसलिए इसको इसी तरह से हल्के हाथों से मसलते रहना है, जिससे कि इसमें पपड़ी ना पड़े। तो देखिए मसल गया, तैयार हो गया। तो अब क्या करेंगे, अपनी डो की छोटी छोटी सी बॉल्स बना लेनी है एक नींबू के आकार की। तो इस तरह से सारी की सारी बॉल्स हम बना लेंगे और साइड में रखते जाएंगे। ये देखिए, ये देख सकते हैं इस तरह से हम बॉल्स बना लेंगे। तो सारी बॉल्स बन चुकी हैं, इनको हम फिर से ट्रांसफ़र कर लेंगे अपनी बॉल वाले में। और अब इसमें डाल देंगे फ्राई करने के लिए ऑयल, जैसे कि हम पूड़ियाँ बनाते हैं वैसे ही। तो ये हमने अपनी कढ़ाई में ऑयल डाल दिया है। फिर से वही कढ़ाई ले ली है सेम से। और आप देखिए हमने ले लिया है डो का एक, जिस जितना बड़ा हमने भरने के लिए बॉल्स बनाया है उससे थोड़ा सा ज़्यादा लेंगे डो का। और ये देखिए इस तरह से हम बॉल में रखते हुए दबा देंगे। ये देखिए अब इस तरह से राउंड राउंड करेंगे और इस तरह से दबा देंगे। देखिए कचौड़ी हमारी बनकर तैयार है। अब आप देख सकते हैं कि ना ही आपको डो लगाना पड़ा और ना ही आपको बेलना पड़ा। तो ये देख सकते हैं। तो इसी तरह से दूसरा देख लीजिए। ये देखिए इस तरह से गोल करेंगे। गोल करने के बाद इसको जैसे हम कचौड़ियों में भरते हैं ना, बस उसी तरह से हम इसे भर देंगे। ये देखिए अब इसे भर करके बंद करके बस पॉम की सहायता से इसको हम फ्लैट कर देंगे। ये देखिए इस तरह से। और ये कचौड़ियाँ फूल कर भी आएंगी, बहुत टेस्टी लगती हैं खाने में, क्रिस्पी। एक तो वो सूजी से बनी हुई हैं इसलिए क्रिस्पी भी रहती हैं, बहुत टेस्टी लगती हैं। ये देखिए छोटा सा बॉल डालकर देख लेंगे। तो कढ़ाई हमारी अच्छे से हो चुकी है तो उसको निकाल देंगे और अब इसमें अपनी कचौड़ियाँ डाल देंगे बनने के लिए। ये देखिए तो इसको टच नहीं करना है क्योंकि ये सूजी का है, तो पहले हल्का सा सिक जाने देंगे, फिर टच करेंगे। तो देखिए हल्का सा क्रिस्पी हो गया है, तो अब इसे हम टच करेंगे। तो इसी से इसी तरह से करते हुए हम इसे फ्राई कर लेंगे।
तो देखिए दूसरी तुरंत नहीं ऐड करनी है, वरना ये आपस में चिपक भी सकती हैं। तो इस तरह से हम जितना हमारे कढ़ाई में ऑयल है बस उसी हिसाब से हम इसमें डाल देंगे। ये देख सकते हैं। और इस तरह से हम क्रिस्पी करते हुए फ्राई कर लेंगे। ये देखिए धीमी फ्लेम पर इसे हमें पकाना है, कुक करना है, बहुत हाई फ्लेम पर नहीं और बहुत ज़्यादा लो फ्लेम पर नहीं। देखिए बहुत हाई फ्लेम पर अगर पकाएंगे तो ये जल जाएंगी, ऊपर से पक जाएंगी लेकिन अंदर से नहीं पकेंगी। और बहुत लो फ्लेम करेंगे अगर तो ये पूड़ियाँ जो हैं वो अच्छे से सिकेंगी नहीं अंदर तक, तो ये दिक्कत हो जाएगी। तो इसलिए इसे मीडियम फ्लेम पर पकाना है। तो इसी तरह से सारी बैच की हमने सेंक ली है। ये देखिए गाइस, इतनी ज़्यादा खस्ता और क्रिस्पी कचौड़ियाँ बनकर के तैयार हुई है ना कि आपके बच्चे हों या बड़े, आपके घर में कोई भी खाएंगे तो ये बराबर मांगते रहेंगे। इतना टेस्टी, इतना यम्मी बन करके तैयार होती है ये bedmi puri. किसी भी सब्जी के साथ आप खाएं, बहुत टेस्टी, बहुत यम्मी। अगर हमारी ये रेसिपी आपको पसंद आई हो तो please like, subscribe and share करिएगा और इस रक्षाबंधन ये bedmi puri ज़रूर बनाइएगा, क्योंकि त्यौहार का सीजन है, खाना त्यौहार वाला हो।